दोस्तों, यह इम्पेतिन्स वॉलरियाना फ्लावर्स हैं, इसे बिजी लिली भी फ्लावर्स कहता है। यह फ्लावर छोटे छोटे होते हैं और बहुत सैकड़ों की संख्या में फूल में खिलते हैं विंटर के सीज़न में। देखिए दोस्तों, यह पिंक पर्पल कलर्स में है और इसमें व्हाइट कलर के धारी धारी है। यह पूरा पुटेनिया फूल के तरह खिलते हैं, लेकिन पुटेलिया फूल आपके बहुत बड़े बड़े आकार में होते हैं, लेकिन ये छोटे छोटे आकार में होते हैं और गुच्छे गुच्छे में छोटे से प्लांट्स में सैकड़ों की संख्या में फूल खिलते हैं। और इसके कलियाँ देखिए कितने सुंदर छोटे छोटे आकार की होती है और ये बहुत गुच्छे गुच्छे में बहुत गजब के इसमें फ्लावरिंग होती है। नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. मैं arvind Kushwaha आप लोगों को अपने चैनल में फिर से स्वागत करता हूँ। दोस्तों दोस्तों विंटर के सीजन के सबसे खूबसूरत खूबसूरत फूल में इम्पेतिन्स वॉलरियाना फूल है। मैं आज आपका इस वीडियो में शेयर बताऊंगा इस फूल को कैसे केयर टिप्स करना है। मौसम में खिलने वाला फ्लावर्स है, इसे आप दिसंबर के महीने में भी लगाकर इसमें मार्च से बहुत सारा फ्लावरिंग ले सकते हैं और इसमें बहुत सारे कलर्स मिक्स में आते हैं और देखने में बेहद ही खूबसूरत फूल लगता है। तो मैं आज आपका इस वीडियो में इसका केयर टिप्स बताऊंगा कि इस फूल में कौन सा फर्टिलाइजर डालना, क्या क्या केयर टिप्स है, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको बताऊंगा। देखिए यह इम्पेतिन्स फूल है, कितने सुंदर सुंदर खिले हुए हैं और यह मिक्स में आए हुए हैं। इसमें व्हाइट एवं रेड कलर के बहुत सारे कलर्स पाए जाते हैं और यह मिक्स कलर्स में बहुत ही अच्छे से यह प्लांट्स में बहुत ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग होती है। इसके बहुत से कलर्स है, लेकिन ज़्यादातर यह मिक्स प्लांट्स के रूप में मिलता है yellow, green, purple, red, white colours में। लेकिन आपको दो पेटेंट वाला फूल बहुत ही गजब टाइप का फ्लावरिंग होता है छोटे से प्लांट्स में और ये गुच्छे गुच्छे में फूल खिलते हैं और फूल देखने में बेहद ही खूबसूरत लगते हैं।
मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने बिजी लिली एंड इम्पेतिन्स के पौधे को बहुत कम देख रेख में आप अपने घर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे फूल ले सकते हैं। इस पौधे को आप प्रॉपर सनलाइट में छः से सात घंटा रखिए, क्योंकि जाड़े के मौसम में ऐसे ही कोहरा बना रहता है और प्लांट्स को अब प्रॉपर धूप नहीं लगता है, जिसके कारण कलियां फूल के रूप में नहीं कन्वर्ट करती और गिर जाती है। इसलिए आप जितने भी फूल वाले पौधे हैं, सभी पौधे को आप जहां सनलाइट अच्छी तरह से आती हो उसे आप उस जगह पर रखिए। और जब पौधे में कलियां आए आप उस समय इसमें फर्टिलाइज़र डालिए और जब छोटे प्लांट्स आप लगाते हैं तो मिट्टी में मिला के फर्टिलाइज़र डालें। जब फूल खिलने लगे तो आपको फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
यह पौधा जितना देखने में छोटा लगता है, इसके फूल उतने ही खूबसूरत होते हैं। पत्ती हरी चमकदार एवं छोटी छोटी होती है और कलियाँ भी बहुत छोटी छोटी निकलती है, लेकिन सैकड़ों की संख्या में छोटे से प्लांट्स में फूल खिलते हैं और फूल देखने में बेहद ही सुंदर लगते हैं और यह डबल पर्पल कलर में आते हैं, मिक्स कलर्स में आते हैं, सिंगल पेटेंट में भी आते हैं यह पौधे। इसे आप दोमट एवं काली मिट्टी में लगाइए, अच्छे से प्लांट्स ग्रो करेंगे। और जब इसकी कलियाँ आने लगे तब इसको पौधे को आपको थोड़ा केयर करने की ज़रूरत पड़ती है। न्यूट्रिशन से एवं पोषक तत्व की प्लांट्स को बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो आप वैसा ही फर्टिलाइज़र दीजिए जिसमें मैग्नीशियम का फास्फोरस, कैल्शियम प्रचुर मात्रा में रहे और प्लांट्स को ग्रो करने में मदद करें। कलियाँ को आपको गिरने नहीं दे और कलियाँ को फूल के रूप में कन्वर्ट करें और बड़े बड़े फूल खिले। ओवर वाटरिंग इस पौधे को नहीं करना है। जब इसकी मिट्टी पूरी तरह सूख जाए तो इस पौधे में आप पानी दीजिए और जिस गमले में भी लगा रहे हैं उसका ड्रेनिंग होल अच्छी तरह से क्लियर रहना चाहिए। जल जमाव की समस्या नहीं रहना चाहिए इस छोटे से प्लांट्स में।
गमले के मिट्टी को आप अच्छी तरह खुरपी की सहायता से कोड़ कर भुरभुरी टाइप का कर लें, क्योंकि इसमें भुरभुरी मिट्टी में पोटासियम ऑक्सीजन का संचार अच्छी तरह से होता है और जो भी खाद आप डालिएगा प्लांट्स अच्छे से ऑब्जर्व करता है और, और पौधे का ग्रोथ को अच्छे से बढ़ाता है। इसलिए जब इसकी मिट्टी पूरी अच्छी तरह से भुरभुरी हो जाए तब आपको इसमें फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत होती है।
उसके बाद हमने वर्मी कंपोस्ट खाद लिया। इसमें केचुए से खाद से बना होता है। इसमें कैल्शियम, फास्फोरस, मैग्नीशियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और यह कलियाँ को फूल के रूप में कन्वर्ट करने में मदद करता है। बड़े बड़े आकार में फूल खिलता है। उसका हमने मात्र 50 ग्राम लिया है इस पौधे के लिए, क्योंकि यह प्लांट्स हमारा बहुत छोटा होता है। आप गमले की मिट्टी को अच्छी तरह से कोड़ाई करके आप पौधे के जड़ के पास वर्मी कंपोस्ट खाद को डालें। इस खाद को डालने से पौधे में कलियाँ ज़्यादा मात्रा में आएंगी और फूल आपके बड़े-बड़े खिलेंगे और गिरेंगे नहीं। उसके बाद हमने नीम खल्ली लिया है, देखिए इसमें नाइट्रोजन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है और एंटी फंगल्स का गुण पाया जाता है। इसको पौधे में डालने से आपके मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ती है एवं पौधे में जो भी कीट पतंगे लगता है उसका जड़ से सफाया कर देता है। इसलिए आप एक चम्मच डालिए। उसके बाद मेरे 10 से 15 दिन के बाद देखिए मेरे प्लांट्स में कितने छोटे से प्लांट्स में गुच्छे गुच्छे में एवं ज़्यादा संख्या में फूल खिले हुए आपको साफ दिखाई दे रहे हैं इस छोटे से गमले में लगे हुए पौधे में। सबसे ज़रूरी बात यह है कि जब कलियां आए तब आपको खाद एवं फर्टिलाइज़र डालना है। उसके बाद आप इस प्लांट्स को फर्टिलाइज़र मत दीजिए। जब कलियां छोटे छोटे रहे तब आपको देना है। उसके बाद इस पौधे को आप प्रॉपर सनलाइट्स में छः से सात घंटा रखिए और जब इसकी मिट्टी पूरी तरह सूख जाए तब आपको इस प्लांट्स में पानी देना है। जाड़े के मौसम में दो दिन के अंतराल में, क्योंकि मिट्टी में ऐसी ही नमी बनी रहती है। अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग कर देंगे तो इसको कलियां गिर जाएगी, आपके प्लांट्स भी खराब हो जाएंगे।
इस छोटे से प्लांट्स में फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा होती है और देखने में बेहद ही खूबसूरत लगता है। आपके चार महीने तक इसमें फ्लावरिंग होती है इस छोटे से पौधे में। मैंने इसके चार से पाँच प्लांट्स लगाए थे, लेकिन बीच में इतनी बारिश हुई हमारे यहाँ की सभी पौधे खराब हो गए, सिर्फ दो ही पौधे बचे और दोनों पौधे में अच्छी तरह से फ्लावरिंग हो रही है। इसलिए आप इस प्लांट्स को ज़्यादा मात्रा में पानी नहीं दें, जब मिट्टी पूरी तरह सूख जाए तब आपको इस प्लांट्स में पानी देने की ज़रूरत पड़ती है। यह पौधा आपके गुच्छे गुच्छे में ही फूल खिलते हैं और इसकी पत्ती बहुत छोटी छोटी होती है और यह पूरा गमले में भर जाते हैं और देखने में बेहद ही खूबसूरत लगता है यह फूल। इस पौधे को हमने दिसंबर के शुरू मंथ में लगाया था और जनवरी के आधे मंथ में इसमें फ्लावरिंग बहुत अच्छे से आने लगती है। 30 से 35 दिन में इस पौधे में बहुत गजब का फूल खिलता है, इसलिए आप इसे अभी भी लगाइए। इस ये आपको चार महीने तक यानी मई तक इसमें फूल खिलते रहेंगे। और इस पौधे को पाला मारने की बहुत समस्या रहती है, इसलिए आप सनलाइट्स में इस प्लांट्स को रखें। और इस पौधे में कीट फतंगे भी ज़्यादा मात्रा में लगते हैं, तो उसको हटाने के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए। आपके प्लांट्स हरे भरे रोग मुक्त रहेंगे और रोग मुक्त प्लांट्स में अच्छे से कलियां आएंगी और फूल के रूप में कन्वर्ट हो जाएंगी और गुच्छे गुच्छे में फूल खिलेंगे। अगर
और जब इसकी मिट्टी सूख जाए तब आप इस प्लांट्स को पानी दीजिए, क्योंकि अब पानी बहुत कम मात्रा में प्लांट्स ऑब्जर्व करता है, इसलिए आप इसको पानी ओवर वाटरिंग नहीं करना है। और प्लांट्स में आपको दो दिन के अंतराल में पानी दीजिए, बहुत अच्छे से प्लांट्स ग्रो करेगा।
मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट ज़रूर करें और अपनी बिजी लिली यानी इम्पेतिन्स के पौधे को आप इसी तरह से केयर करिए। आपके भी पौधे में मेरे प्लांट्स की तरह गुच्छे गुच्छे में बहुत ज़्यादा संख्या में फूल खिलेंगे। उसके लिए आपको प्लांट्स को थोड़ा सा केयर करने की ज़रूरत है। आप इस पौधे को प्रॉपर सनलाइट्स में रखिए और जब मिट्टी इसकी पूरी तरह सूख जाए तब आप इसमें पानी दीजिए और पंद्रह दिन के अंतराल में बर्मी कंपोस्ट या गाय से बना गोबर का खाद दीजिए। आपके प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेंगे और सैकड़ों की संख्या में फूल एवं कलियां आएंगी इस छोटे से भी पौधे में, और ये हमारे गार्डन को और भी खुशनुमा बना देंगी, क्योंकि इसमें डबल पर्पल कलर आता है, सिंगल पर्पल कलर आता है और बहुत सारे वैरायटी पाए जाते हैं कलर्स के, और सभी कलर्स बहुत ही अच्छे से फूल खिलते हैं और छोटे से गमले में पूरे गुच्छे गुच्छे में हम गोल आकार में कन्वर्ट होकर फूल आता है।
आप अपने पौधे।
इसे में विंटर के सीजन में इसी तरह से पौधे का देखभाल करिए और बहुत सारे फूल एवं ज़्यादा संख्या में फूल पाइए। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में नए किसी टॉपिक के साथ, नए किसी प्लांट्स की जानकारी के साथ। तब तक अपने सेफ रखिए और अपने प्लांट्स को सेफ रखिए इस ठंडे के मौसम में, क्योंकि ठंडे के मौसम में बहुत सारे फूल खिलते हैं और फूल भी बहुत ज़्यादा संख्या में खिलते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा प्लांट्स में देखभाल करने की ज़रूरत है। उसके बाद आपके प्लांट्स में फूल ज़्यादा मात्रा में खिलेंगे, फूल का आकार भी बड़ा बड़ा होगा। Bye bye, tata.